गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम. आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग एकदम मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, भले चंगे होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ, स्वस्थ हूँ, भले चंगी हूँ। आज आप लोगों के साथ मैं नारियल के लड्डू की रेसिपी लेके आ गई हूँ। ये देखिए मैं कैसे बनाती हूँ वो आज दिखाऊँगी। ये कच्चा नारियल है, जो जटा वाले नारियल होते हैं ना, जल भरे, वही नारियल है। उसको फोड़ के उसके बाद ये देखिए जो ये काला कलर है ना, ये जो होता है इसका छिलका, तो इसको निकालना है, क्योंकि कभी-कभी होता है कि बिना निकाले ठीक नहीं होता है। तो इसको पूरी तरह से इसी तरह निकाल के और तब इसको मिक्सी जार में पीसना है। और कभी-कभी ऐसे भी कोई लोग ऐसे भी बनाते हैं, पर थोड़ा सा दिखने में अच्छा नहीं लगता, जैसे काला काला दिखने में काला काला दिखेगा आपका लड्डू, और ये थोड़ा सा वो होता है ना, तो नहीं सही रहता। तो हम इसे छील रहे हैं, छील के इसको निकाल दूँगी। निकालने के बाद फिर ये थोड़ा सा इजी तो नहीं होता, बहुत टाइट होता है ना इसका छिलका, तो निकलने में तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होता है, पर किसी तरह से निकाल ली मैं। निकाल के छोटे-छोटे पीस करके मिक्सी जार में डाल के इसको आगे वो कर दूँगी। ये देखिए थोड़ा सा छोटे-छोटे टुकड़े में कर देती हूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा हार्ड होता है ना, पीसने में थोड़ी सी दिक्कत ये होती है, तो इसलिए छोटे पीस कर दूँगी तो आसानी से। और वैसे भी मेरी मिक्सी जार ख़राब हो चुकी है, तो थोड़ा सा टाइम लेता है इसको ये पीसने में, तो ऐसे ही मैं इसको वो कर दूँगी। और अच्छे से अभी एक बार और चलाऊँगी, क्योंकि बहुत अच्छी तरह से पिस गया है अब तो। और अब मैं इसमें डालूँगी देसी घी, डाल के उसके बाद ये देखिए इतना एक बार और डालूँगी, अभी इतना डाल के देसी घी। और इसको जब थोड़ा सा घी गर्म हो जाए उसके बाद ये डालना है। डाल के इसको अच्छी तरह से भूनना है, ताकि थोड़ा सा लालपन पे आ जाए, जिससे हल्का हल्का भूरा पे आ जाए तब छोड़ना है। बहुत ज़्यादा एकदम वो नहीं करना है। अभी दिखाती हूँ कितना तक आ जाए। अभी इसको ऐसे चलाते जाना है जब तक एक एक जिसे हो ना जाए। अभी थोड़ा सा देखिए गट्ठा वो है ना, तो फिर इसको अभी एक एक हो जाएगा तब तक इसको चलाना है, एकदम धीमी आंच पे करके, एकदम धीमे उस पे करके ऐसे चलाते रहना है, ताकि और बंद नहीं करना है, कहीं जिसे जाना नहीं है छोड़ के, नहीं तो जल जाएगा। ये बहुत जल्दी जलता है। और जब तक चलाती हूँ कि चलाती ही रहती हूँ बराबर से। तो ये देखिए एक बार मैंने और घी डाला, वो दिखाई नहीं, फिर से घी डाल के फिर से ये अच्छी तरह से भून रही हूँ। हल्का सा भूरा कलर हो जाए, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का ऐसे हो जाए भूरा कलर, तब उसके बाद ये हट निकाल यहाँ से हटाना है। अभी बहुत देर तक मैं ये की थी और ये ऐसे ही चलाती जाऊँगी चलाती जाऊँगी। एक एक जब हो जाते हैं ना नारियल के पूरे अलग अलग से बुरादे हो जाते हैं, उसके बाद इसे छोड़ना है।
और एकदम धीमे फ्लेम पे करी हूँ और उसके बाद ये देखिए अब थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि हो गया है, अब इसको निकाल ले रही हूँ। और जितना ये मैं जिसे कटोरी में रख रही हूँ ना तो एक कटोरी अगर ये है तो एक कटोरी चीनी भी डालती हूँ, इसके बराबर ही डालती हूँ। जैसे एक कटोरी ये देखिए मेरा नारियल का ये हो गया है तो ये अब इतना ही मैं चीनी भी डालूँगी इसमें। ये देखिए इतना हो गया है ना तो अब थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो वो तो टाइम ही लगेगा पकने में। ये देखिए मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और क्योंकि अगर ज़्यादा पानी डाल देंगे तो उतना ही देर लगेगा इसे पकाने में भी, चाशनी बनाने में उतना ही टाइम लगेगा। ये देखिए इतना मैं डाली हूँ, थोड़ा सा और लूँगी, डालूँगी बस। मुझे लग रहा था कि क्योंकि वो नारियल का वो वो थोड़ा सा ऊँचा है, ये चीनी थोड़ी सी कम थी मुझे लग रहा था। तो अब इसे अच्छे से चला के, अच्छे से चला के इसको गलाऊँगी चीनी को और इसकी चाशनी अच्छे से तैयार करूँगी। अभी दिखाती हूँ कितना तक हो जाए, उसके बाद डाला जाता है। अब इसको आगे चीनी चला, चलाते रहना है जब तक कि चीनी गल ना जाए। अगर गलने के बाद छोड़ देना है तो अपनी चाशनी थोड़ा बीच बीच में चला चला के ये चाशनी एकदम अच्छे से बन जाए। तो उसके बाद वो नारियल का जो मैं भूंज के रखी हूँ वो डालना है नारियल। अब इसे अच्छे से ऐसे चलाते जाना है, चलाते जाना है। अब मेरा आ गया है तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ। जब चीनी जैसे होने लगे ना कि चाशनी एकदम अच्छे से बन गई है, जिसे चीनी जैसे, चीनी चीनी जैसे लगने लगे, तब इसमें डालना है ये नारियल का जो हम भूंज के रखे थे वो डालना है। और इसको डाल के चलाते जाना है। थोड़ा सा गाढ़ापन पे आ जाए तो छोड़ देना है। ठंडा होने पे अपने आप ये अच्छे से बंध जाएगा। बहुत इजी है बनाने में और खाने में भी बहुत अच्छा आता है। हमारे घर में तो सब लोग ही खाते हैं। और क्या करती हूँ ना, जैसे अक्सर मैं बनाती हूँ, जैसे पूजा करती हूँ तो नारियल चढ़ाती हूँ तो वो ज़रूर ही बना लेती हूँ। पर आज तो ये अच्छे वाले नारियल का मैं बनाई हूँ, ख़रीद के चढ़ा हुआ का नहीं बना रही हूँ, क्योंकि मुझे कान्हा जी के लिए प्रसाद बनाना था। तो क्योंकि कान्हा जी को भी अच्छे प्रिय है ये तो नारियल के लड्डू तो इसलिए मैं बना रही हूँ। आज तो मैंने मंगा के प्रसाद के लिए ये तैयार कर रही हूँ कान्हा जी के लिए जन्माष्टमी के। तो फिर उनके लिए ही तैयार कर रही हूँ तो इसलिए ये देखिए अब हो गया है और थोड़े से छींटे पड़ते हैं, इसलिए बच के रहना चाहिए, थोड़ी सी दूरी बना के रखना चाहिए, क्योंकि बहुत थोड़े से छींटे जब होने लगता है ना तो बहुत ज़्यादा छींटे इसमें पड़ते हैं। मेरे तो कई बार हाथ में पड़ जाते हैं, अक्सर जब जब मैं बनाती हूँ तभी पड़ जाते हैं। ये देखिए अब हो चुका है पूरा तैयार, अब मैं गैस को करूँगी बंद और अब ये थोड़ी देर पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए, तब तक ये एकदम आ जाएगा, बांधने योग्य हो जाएगा। अब ये मैं पाँच मिनट के लिए छोड़ देती हूँ। अब उसके बाद ये देखिए ऐसे हो गया। अब इसे बांधने में भी बहुत दिक्कत नहीं होती, अभी थोड़ी सी जल रहा है थोड़ा सा, तो इसे मैं ऐसे ही दाब के वो कर दूँगी ताकि इसका जो होता है ना कि वो ना नमी जो होता है ना वो ना जाए, अच्छे से बन जाए। तो ये देखिए थोड़ा सा जल जल रहा है ना ज़्यादा तो अभी बनने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, पर अभी थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो बन जाएगा अच्छे से। और इसमें बांधने में कोई दिक्कत नहीं होती कि जैसे सीढ़ा नहीं सही है, नहीं बाँध पाओगे, ऐसा कुछ नहीं है, बन जाता है बहुत अच्छे तरीके से। ये देखिए मैं इसी तरह से बाँध लूँगी, पूरा लड्डू बना लूँगी इसी तरह से अच्छे से। और लड्डू ना बहुत बड़े साइज़ में बना रही हूँ, ना तो बहुत छोटे साइज़ में और मीडियम साइज़ में मैं लड्डू बना रही हूँ और अच्छे से बन जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी आते हैं, ज़्यादा कुछ हमें इसमें लगता भी नहीं है। केवल देसी घी, नारियल, चीनी बस तीन ही चीज़ का बनता है और बहुत खाने में तो बहुत टेस्टी आता है। ये देखिए मैं इसी तरह से ये इतना बना ली, अब ऐसे ही पूरा बना लूँगी। और थोड़ा सा जैसे अगर एक लोग और होते ना तो और जल्दी से बन जाता, मैं अकेली अपना बना रही हूँ। आज तो कोई है भी नहीं ना घर पे और मैं ही हूँ और तैयारी मुझे आज पूरी करनी है हर चीज़। इसलिए देखिए मैं जल्दी जल्दी अब दो दो बनाने लगी, दोनों हाथ से आगे गोला करके एक ही हाथ, एक ही बार में दो दो लड्डू बनाने लगी। क्योंकि जैसे होता है ना कि थोड़ी सी लेट हो जाता है तो ये चीनी है ना तो ये हो, वो होता है कि अभी नहीं बन पाएगा क्या, इसलिए मैं देखिए कैसे बना रही हूँ। दोनों एक साथ एक हाथ से दो दो लड्डू बना रही हूँ, ऐसे करके जल्दी जल्दी बना रही हूँ कि बना लूँ जल्दी से। और काम भी थोड़ा सा था, ये भी टेंशन थी कि आज बहुत सारा काम है मुझे करना है और इसलिए मैं थोड़ी सी जल्दी से हम सोचे कि ये बना लेती हूँ लड्डू। और इसी तरह आप भी बना सकते हो बहुत आसान तरीके से। मैं तो अक्सर बनाती हूँ, जैसे मैं चढ़ाती हूँ नारियल तो बच्चे रहते हैं तो बना के रख देती हूँ और किसी के आने जाने में भी दे सकते हो और ख़ुद भी खा सकते हो, बहुत टेस्टी आता है, मेरे बच्चे तो खाते हैं और हमारे घर में सभी खाते हैं, सबको पसंद है नारियल का लड्डू। तो व्रत में भी यूज कर सकते हैं आप लोग, जैसे व्रत है कोई तो ये तो व्रत में भी खाया जा सकता है नारियल का लड्डू और घर में वैसे भी अब बहुत इजी तरीके से बना हुआ है, आप बना बना सकते, चाहे कोई भी बना सकता है बहुत अच्छे तरीके से। देखिए इसी तरह से मेरा ये बन के तैयार हो रहा है, बन के पूरा तैयार हो गया है, बस एक दो लड्डू और बचे हैं नहीं तो ये देखिए। और बहुत अच्छी तरीके से आप अगर इसमें कलर डालना चाहते हैं तो थोड़ा सा हल्का पीला कर सकते हैं, पर ये वाइट ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और मेरा लगभग पूरा बन गया है, थोड़ा सा बाकी है, बहुत अच्छे से बन जाता है, इसमें कोई भी झंझट नहीं है, ना तो बनाने का तरीका भी बहुत अच्छा है और आप बहुत अच्छे से जल्दी जल्दी बना भी सकते हैं। कोई इसमें बिगड़ने वाली बात भी नहीं है कि अगर तरीका नहीं है तो बिगड़ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत इजी तरीके से बन सकता है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। किसको किसको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए मेरा पूरा बन गया, अब मैं इसे रखती हूँ। ये देखिए आप लोग भी आइए, टेस्ट कर लीजिए। अभी तो मैं प्रसाद के लिए बना रही हूँ। मेरा ब्लॉग कैसा लगा, थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Bye bye friend.